हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं manoj comics के चौथे सेट की तीसरी कॉमिक्स moorkhraj. किसी समय एक देश में एक धनवान किसान रहता था। वह बहुत सुखी था। ईश्वर की उस पर बड़ी कृपा थी। उसके तीन बेटे और एक बेटी थी। बड़े किस्मत वाले हो काका, सारे देवता तुम पर प्रसन्न हैं। उसका सबसे बड़ा सैनिक शिक्षा लेकर राजा के यहाँ एक सैनिक टुकड़ी का अफसर बन गया। उसका नाम बलजीत था। आगे बढ़ो मेरे बहादुर सैनिकों और दुश्मन का सफाया कर दो। किसान का दूसरा लड़का धनवीर व्यापारी निकल गया और शहर जाकर उसने बड़ी सी दुकान खोल ली। यह लो रकम एडवांस में, लेकिन ध्यान रहे माल कल पहुंच जाए, माल कल जरूर पहुंच जाए। तीसरे लड़के का नाम प्यारे था, लेकिन सीधा साधा होने के कारण सब लोग उसे मूर्ख समझते थे। उसका नाम moorkhraj पड़ गया। वह खेती बाड़ी संभालता था। एक दिन बलजीत अपने पिता से बोला, आप जायदाद का बंटवारा कर दीजिए बाबा। फौज के अफसर हो फिर भी घर से रुपया मांगते हो। राजधानी में खर्च ज्यादा है, फिर मुझे अपने क्षेत्र में तरक्की भी करनी है। तो ठीक है, मैं प्या मैं पहले प्यारे से पूछ लूं। भैया जो चाहें वह खुशी से दे दो बाबा, मेरी मेरी इच्छा तो नहीं थी, मगर तुम कहते हो तो इसका हिस्सा दे देता हूँ। moorkhraj बड़ी आसानी से मान गया। कुछ दिन बाद धनवीर आया। बड़े भैया को हिस्सा मिल गया, मैं क्यों चुप रहूं? यह लो चाबियां, तुम्हारी कोठरी में तुम्हारा हिस्सा रख रख दिया है रख दिया गया है। तुम शायद हिस्सा मांगने ही घर आए हो। पिताश्री आप कितने अच्छे हैं। पाताल में एक शैतान शैतान रहता था। उसने अपने तीन चेलों को बुलाया। बड़ा अफसोस है, बंटवारा आसानी से हो गया। यदि उपद्रव और झगड़े बंद हो जाएंगे तो हम शैतानों का क्या होगा? तुम लोग मिलकर इन भाइयों में दुश्मनी करा दो, इस कदर कि वे एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाएं। आज्ञा का पूरा पालन होगा महाबली शैतान। ठीक है, जाओ। यदि तुम उन्हें वापस में लड़वा ना सके तो तुम्हारी खाल खींच लूंगा। जो आज्ञा महाबली शैतान। तीनों शैतान चेलों ने आपस में काम बांट लिया। मैं बलजीत को संभालता हूं। ठीक है, मैं धनवीर के पीछे पड़ूंगा। moorkhraj को संभालना मेरा काम है। फिर तीनों ने आपस में विदा ली। जय महाबली शैतान की जय हो, जय। पहले शैतान चेले ने अपने चमत्कार से बलजीत के भीतर हिम्मत और घमंड भर दिया। इसी कारण एक दिन बलजीत अपने राज राजा के दरबार में जा पहुंचा। महाराज की जय हो, मैं महाराज को सारी दुनिया जीतकर समर्पित करना चाहता हूं। शाबाश, हम तुम्हें अपना सेनापति बनाते हैं। दिल्ली राज्य को घेर लो और फतेह हासिल करके लौटो। मैं कल ही दिल्ली रवाना हो जाऊंगा महाराज। बलजीत अपनी सेना के साथ किले से बाहर निकल पड़ा और दिल्ली की ओर प्रस्थान किया। अगले ही दिन दिल्ली राज्य पर घेरा डाल दिया गया। बलजीत की बारूद गीली कर दूं, अच्छा अवसर है। बारूद गीली हो जाने से दूसरे दिन लड़ाई में बलजीत की सेना मारी गई और बलजीत जान बचाकर युद्ध क्षेत्र से भाग पड़ा। पता नहीं बारूद गीली कैसे हो गई। भागकर वह जब राजा के दरबार में पहुंचा, इसे जेल में डाल दो, इस शेख चिल्ली ने हमारी बेइज्जती कराई है। सैनिकों ने बलजीत को जेल में डाल दिया।
दूसरा शैतान धर्मवीर के धन, धनवीर के नगर पहुंचा। उसने धनवीर को लालची बना दिया। लोभवश अधिक मुनाफा कमाने के लिए धनवीर माल खरीद खरीद कर गोदाम भरने लगा। तुम्हारे पास जितना माल है ले आओ, मैं सब खरीद लूंगा। हमने माल तुम्हारे गोदाम में रखवा दिया है। हमने भी और हमने भी। ठीक है, अपने माल की कीमत ले जाओ। मौका पाकर शैतान ने गोदाम में रखे माल को जादू से सड़ा गला दिया। हाय, मैं मर गया, सारा रुपया माल खरीदने में लग गया, माल सड़ गया, अब क्या होगा? दोनों शैतानों के कारनामों से कंगाल होकर एक दिन बलजीत और धनवीर अपनी अपनी पत्नियों सहित गांव में moorkhraj के पास आए। बड़ी मुश्किल से जेल से छूट कर आया हूं, कुछ दिनों के लिए अपने घर रहने दो। भैया moorkhraj, मुसीबत में हूं, मदद करो। आप लोग यहाँ आराम से रहिए, ईश्वर सब ठीक करेगा। अगले दिन moorkhraj खेत में गया और हल जोतने लगा। उसी समय तीसरे शैतान चेले ने जमीन में छिपकर उसका हल पकड़ लिया। अरे, हल चलता क्यों नहीं? moorkhraj ने जोर लगाया, शैतान का हाथ जख्मी हो गया। अभी छोड़ दूं इस मूर्ख को, कल इसके पेट में दर्द कर दूंगा, फिर देखता हूं कैसे हल चलाता है। दूसरे दिन, ओह बड़ा दर्द है, लेकिन खेत जोत कर ही दम लूंगा। बड़ा मजबूत आदमी है, पेट दर्द के बाद भी हल चला रहा है। चलो एक बार फिर इसके हल से लिपट जाऊं। शैतान जमीन के अंदर भीतर घुसकर फिर हल से लिपट गया। लगता है हल किसी जड़ से उलझ गया है। जैसे ही moorkhraj ने जमीन में हाथ डाला, जड़ की तरह लंबी पतली गीली गीली और चिकनी सी चीज उसके हाथ में आ गई। राम राम, क्या गंदी चीज है। moorkhraj ने जैसे ही उसे हल के हत्थे से मारना चाहा, शैतान अपने वास्तविक रूप में आ गया और दया याचना करने लगा। मुझे मत मारो, दया करो, मैं तुम्हारे काम आऊंगा। क्या मेरे पेट का दर्द ठीक कर सकते हो? अभी करता हूं। शैतान ने हवा में हाथ लहराया। यह लो, तीन शाख वाली बूटी, इसमें से एक खा लो। moorkhraj ने जैसे ही तीन में से एक बूटी तोड़कर खाई, अरे इतनी जल्दी दर्द गायब, अब मुझे छोड़ दीजिए, जाओ, भगवान तुम्हारा भला करे। अगले ही पल शैतान धरती में गिरकर गायब हो गया। वहां पर केवल एक सुराख बन गया। अरे आश्चर्य! दूसरे दिन पहला शैतान तीसरे शैतान को ढूंढने moorkhraj के खेत पर गया। उसे धरती में बना सुराख दिख गया। लगता है नंबर तीन मुसीबत में पड़कर वापस लौट गया। अब मैं moorkhraj को छोड़ूंगा नहीं। अगले दिन moorkhraj ने खेत पर जाकर सोचा, खेत की घास साफ कर ली जाए। जैसे ही वह घास काटने लगा, पहले शैतान ने जमीन में घुसकर हंसिया पकड़ लिया, लेकिन अगले ही पल, बाप रे, उंगलियां कट गईं। यहां से भागो, यहां झाड़ी में छिप जाऊं। moorkhraj सचमुच में दुष्ट है। moorkhraj बड़ा परिश्रमी था। घास कट गई, अब झाड़ी साफ कर लूं। moorkhraj झाड़ी काटने के लिए हंसिया लेकर उस ओर बढ़ा जहां दूसरा शैतान छुपा हुआ था। जैसे ही moorkhraj का तेज हंसिया शैतान की पूंछ से टकराया, उसकी पूंछ कट गई। ओह, पूंछ कट गई। शैतान भागकर खलियान में अनाज के ढेर में घुस गया। सारा अनाज सड़ा दूंगा moorkhraj के बच्चे। अगले दिन सुबह जल्दी ही moorkhraj गाड़ी लेकर बहन के साथ आया। जैसे ही खलियान से जई के फूल उठाने लगा, उसकी निगाह फूलों में छिपे शैतान पर पड़ी। अरे गंदे कीड़े, तू फिर यहां? जी नहीं, मैं दूसरा हूं, पहला मेरा साथी था।
ठीक है, तेरी भी वही गति होगी। मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारे काम आऊंगा। क्या काम आओगे? मैं तुम्हें बहुत से सिपाही दूंगा। मुझे लड़ने वाले सिपाही नहीं चाहिए, गाने वाले सिपाही चाहिए। ठीक है, जई के पूले को ऐसे जमीन पर रखकर मंत्र पढ़ोगे तो पूले के ढेर के हजारों सिपाही बन जाएंगे। मंत्र ऐसे पढ़ना, पूले पूले सुन और मान मेरे मेरी तुझको यही जुबान, जहां जहां हो तेरी सीख वहीं हो उठे एक जवान। मंत्र पढ़ते ही सैकड़ों सिपाही उन पूलों में से निकल आए और ढोल तुरही बाजों के साथ नाचने गाने लगे। लेकिन मैं इन्हें खिलाऊंगा क्या? इन्हें पहले वाली हालत में ला दूं। तब यह मंत्र पढ़ना, सुनता है तू अरे ओरे जवान, मेरी है बस एक जुबान, सीख सीखता जैसे पहले वैसा ही तू हो जा मान। मंत्र पढ़ते ही सिपाही गायब हो गए। जई के पूले का ढेर फिर दिखाई देने लगा। अब तो मुझे जाने दीजिए, जाओ, भगवान तुम्हारा भला करे। भगवान का नाम सुनते ही शैतान धरती में समा गया। वहां पर पैदल केवल एक सुराख रह गया। अगले दिन दूसरा शैतान अपने साथियों, दोनों साथियों को ढूंढने आया। उसे धरती में बने दोनों सुराख दिख गए। मेरे दोनों साथी विपत्ति में पड़कर वापस लौट रहे हैं। अब देखेगा moorkhraj मेरा गुस्सा। उस दिन moorkhraj कुल्हाड़ी लेकर पेड़ काटने, पेड़ गिराने आया। इस पेड़ पर बैठ जाऊं, देखता हूं कैसे पेड़ गिराता है। आधा दिन बीत गया मगर पेड़ आधा ही कट पाया। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं moorkhraj के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।